हेलो असलाम अलेकूम कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे अभी तुरन परान सरी पढ़के उठी और दुफर का बज़रा है एक और मैं अब जारी हूँ आप लोगों के लिए टमाटर सॉस की रेसिपी ले कर आई हूँ तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर सब्सक्राइब कर चुके हैं तो लाइक सेर जरूर करिएगा ताकि सब्सक्राइब बढ़ सकें क्योंकि अभी न्यू न्यू वीडियो बनाई हूँ न्यू न्यू चैनल बन रहा है तो सब्सक्राइब में बहुत नहाणत लग रहY है यहाँत अगर आप लोग Hearक्ıl करेंगे जितने भी सब्सक्राइबर हैं मेरे ख्याल से 280 सब्सक्राइबर हैं अभी तो अगर 280 सब्सक्राइबर भी Benek सब्सक्राइब भी बढ़ाएंगे तो गजे गजाए अधिसरे सबुकर्स कर संब страх कि यह थाहिए करें दो सब्सक्राइब आज हम आपलोगों के साथ टॉमाटर शॉश की एमयारलो का मे अब तो मुस्त पिल भी विए так ख्रेट में हुआ है तो मेरे पास तो टमाटर आल्रेडी बहुत ज्यादा है तो आप लग बीचेहे तो लेने के लिए तो आज की जो रेसेपी है वह है टमाटर सॉस्ह तो किस तरीके से स्टॉर करके रख सके। तो जो मैं टमाटर सॉस के आपके साथ रेसिपी सेर कर रहे हूं उसको एक साल तक कंटीन्यू रख सकते हैं, बिल्कुल खराब हुए, बिल्कुल खराब नहीं होगा, क्योंकि हम लग उसमें वीनिगार का यूज करेंगे, और जो भी उसका पानी है, उसको पूरी तरीके से अगर आपको तीखा खाना पसंद है, यह तो आप तीखा खाना पसंद हो जो फिलेवर करें, जो पूरी करेंे, इस लिए घ्लक यूज कर सकते हैं, बद जो मैं आज अभी बना रहे हूं, उसमें मैं ने गुड़ का यूज नहीं किया है, क्योंकि मुझे फेमली वालों के ल तो आज की जो टमाटर सॉस की रेसिपी है उसके लिए हमें जो चीजे चाहिए उसको मैं आप लोगों को पहले दिखा देती हूं सबसे पहले तो मैंने यहां पर टमाटर ले लिया है टमाटर का साइज आप देख लीज़े बहुत छोटे टमाटर ने लेने हैं और बहुत लेसन को छटा-छटा काट ली हूँ प्यआस ले ली हरि मिर्श ले ली कद्दुकस किया हुए अधरख ले ली हूँ अधरख को कद्दुकस कर दी हूँ और शुखे मसाले में स्रीप मैंने लिया है नमक, साधा नमक, काला नमक, गरम मसाला पाड़ा रहिए ना और यह है लाल मिर्च कॉन सा लिया है मैं ने कासमीरी लाल मिर्च लिया है और आप यह पर गुडि अइड कर सकते हैं जब आप नमस ऊइड करेंगे उसी टाइम गुड़ भी अइड Five कर सकते हैं बट मैंने जॉइंट पाइट जो जड़ वाला हिस्सा होता है उसको हटा ही दीजिएगा और टमाटर को कट कर लिजेगा अच्छी तरीके से मेरा टमाटर अच्छी तरीके से कट हो चुका है तो मैंने यहां पे चड़ा दिया है कड़ाही अब आप बोलेंगे मैं कड़ाही में पानी क्य तो बस आपको लेना है हलका सा पानी उसमें कट किया हुआ सारे टमाटर एड कर देने हैं टमाटर सारे एड करने के बाद आपको इसमें आड करने हैं वह मसाले जो आपने कट करके रखे हुए ते जैसे प्याज अद्रक लहसुन और हरी मिश यही उसका मेन फ्लेवर बढ़ यह जो सूखी मसाले हैं इनका यूज मैं अभी नहीं करूंगे मैंने कची-कची चीजों का यूज किया है और हरी मिर्च का यूज जाद़ इसलिह किया है क्योंकि मुझे थोड़ी तीकी चटनी बनानी थी क्योंकि चटनी जो मुझे स्टोर करके रखनी है वह मैं भजिया पकाड़ी पूड़ी वगयरा से ट्राइ करूँगी इसलिए मैंने इस तरीके से चटनी बना के रखी उसमें मैंने गुड़ का यूज नहीं किया है लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो या मीठा पसंद करते हैं तो आप गुड़ जरूर एड़ कीजिएगा तो इस तरीके से मॉइस्चर छोड़ने के बाद टेस्ट और खुस्बू एक दम टमाटर सॉस के जैसे ट्राइ जरूर कीजिएगा और कमेंट में बताईएगा कि आपने टमाटर सॉस को बनाया या नहीं बस इसका एक ही में बात है जिसको आप याद रखिएगा कि सड़े कले अच्छी तरीके से खताम अब हम इसे करेंगे ठंडा करने के बाद हम इसको पल्टी कर लेंगे और पीसेंगे पीसने कवास बहुत बारीक चलनी से इसको छालना है तक इसका एक बिबिया चिलका कुछ भी चीज उसमें ट्रांसफर ना हो और याद रखिएगा कि इसको लेकिन जादा गरम भी मत पीस दीजेगा मैंने इसको बहुत देर पहले बंद कर दिया था आप लोको दिखाने के लिए फिर मैंने इसे चालू किया तो जो नीचे गरम था वो दिख रहा है इसमें अब यह हो चुका है ठंडा है विस दो बार में इसको अच्छी तरीके से पी नहीं वाली दुपट्टा वगेरा होती है उससे भी छान सकते हैं मेरे पास चंघ और लेवल थी तो मैंने चंघ और चंघ से चान लिया और अच्छी तरीके से इसको चान करेंगे बचनी के लिए कुछ बच जाता है तो उससे दुबारा पीस लेंगे इस तरीके से मेरे पस बस इतना ही वेश्ट बचा था बाखी सब अच्छी तरीके से च्छन चुका था और कड़ाही हो गई थी खाली अब इसी कड़ाही का करेंगे दुबारा से यूज अब इसमें तेल का यूज कहीं पर भी नहीं होगा इस चीज को याद रखेगा मैंने इंडेक्शन को किया और अब हम चढ़ाएंगे फिर से इसको पकने के लिए अच्छी तरीके से महीन हो चुका है जितना जादा महीन चानेंगे उतना अच्छा है आपके लिए जितना को लाइए और इस तरीके की टमाटर सॉस घर में बनाईए और इस्टोर कर लिए साल भर के लिए जब भी आपके पास मैंने इसमें गुड़ का यूज करने वाली हूं क्योंकि बच्चों का कहना है कि प्लीज बना दीजे हमको सेम वही वाला टेश्ट चाहिए मिठा वाला चाहिए और बािग बनाई धाल कश्चों करने दाने में एक साय को मात्तके देटेनी तरह पर், जब तक या गाडि आप करने की बारे सुखे अध। नहीं है और आपको दिखाएंगे अपने सुखे मसाले ये लास्ट स्टेप चल रहा है आप इसमें गुड़ भी एड़ कर सकते हैं मैं गुड़ एड़ लेकिन आप लोगों को बता देती हूं कि आप प्लीज गुड़ एड़ कर लीजेगा तो बिल्कुल टमाटर सॉस वाला टेस्ट यहां पे गुड़ का यूजे तो काला एक्कर लाल मिर्चाने है और लाल मिर्च हो जयूति हो दई कर एकक में चुप ज़ीन यहां नहीं होब के दाने मेंसे। यहां पे पार आपकी पीलिज़ किनल मुद्वर रोगों संहें तो प्लम की सखोने हैं यह है मेरा विनीगर विनीगर आप वैड करने का कारण में बता रही हूं क्योंकि विनीगर इसमें अगर एड हो जाएगा तो यह फिर एक साल के लिए इस टॉप एक साल तक बिल्कुल भी खराब नहीं होगा इस तरीके से आप टमाटर सॉस बना के खटा मीठा तीखा जो सफ पूरा देखने के लिए बाई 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 अल्ला हाफेज नेस्ट वीडियो का विट कीजिएगा